जितना नरेंद्र modi और amit shah इस मामले में Brij Bhushan को कुछ करना चाहेंगे उतना ही होना है, उससे रत्ती भर इधर नहीं हो। सात बेटियों ने यौन शोषण का आरोप लगाया, तो इसका मतलब सात मुकदमे बनते हैं, लेकिन मुकदमे दो ही दर्ज हुए। कि हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश चंद्रचूड़ बैठे हुए हैं, वो धृतराष्ट्र की भूमिका में है। मुख्य न्यायाधीश की बेंच ने सजा सुना ली होती तो मुकदमा दर्ज होने पर जांच अधिकारी Brij Bhushan को गिरफ्तार कर चुका होता और ये बेटियां अगले खेल जीतने की तैयारी कर रही होती। और सात शिकायतों में एफआईआर दो ही कम की गई, पांच नहीं की गई है, तो ये मेरे देश के संविधान का, न्यायपालिका, बेटियों के सम्मान का, लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक बात है। और हिटलर के ही चेले हैं, मैं आपको दिखा सकता हूं, हिटलर की फोटो के साथ में, उसके पुतले के साथ में amit shah और नरेंद्र modi का फोटो है। गोधरा में राम सेवकों को जलाया, ये जानकारी Brij Bhushan शरण सिंह को है, और नहीं है तो Brij Bhushan शरण सिंह का नार्को टेस्ट कराया जाए। जब आप इनके बलात्कार का सवाल उठाओगे तो इनका मतदाता एकजुट हो जाता है, बाकी बिखर जाता है, उसकी परिणति आपके सामने है। और ये व्यक्ति जेल गिरफ्तार नहीं हो रहा है, कौन ताकत है इसके पीछे? इसके पीछे amit shah, नरेंद्र modi है, और इसमें मुख्य न्यायाधीश की धृतराष्ट्र की भूमिका है। मैं जब वो कुलदीप सेंगर ने सत्रह साल की rajput की बेटी के साथ बलात्कार किया, तब करनी सेना खड़ी नहीं हुई। उस सत्रह साल की नाबालिग बलात्कार पीड़िता के बाप को झूठा गिरफ्तार करके जेल में डलवा दिया, उसकी हत्या करवा दी, तब करनी सेना खड़ी नहीं हुई। जब उसके चाचा को झूठे मामले में फंसा दिया, तब करनी सेना खड़ी नहीं हुई। जब उसकी चाची के मौसी और उसके और उसके वकील पे गाड़ी चढ़ा दी, जिसमें दो मौत हो गई, वो लड़की जिंदगी और मौत के बीच में जूझ रही है, तब करनी सेना खड़ी नहीं हुई। हर बलात्कार यौन शोषण का आरोप लगने के बाद इस नाला के साथ खड़ी हो गई। कैसी करनी सेना यार मुझे।
नमस्कार, मैं Montu Raja, anti corruption India से स्वागत है आपका। इस समय दिल्ली के jantar mantar पे मौजूद हूं और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं 20 दिन से ज्यादा का समय हो चुका है और जो पहलवान बेटियां हैं वो प्रदर्शन उनका लगातार जारी है। Brij Bhushan का जो पद है उससे Brij Bhushan को हाथ धोने पड़े हैं। तमाम लोगों का ये आकलन था और ये सोच रहे थे कि कर्नाटक का चुनाव होने के बाद कुछ ना कुछ होगा और वो हुआ है। मेरे साथ चर्चा के लिए मौजूद हैं Bhupendra Rawat जी, जो कि एक सोशलिस्ट हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
कैसे देखते हैं कि 20 दिन हो चुके हैं, अब तो Brij Bhushan का जो पद है उससे इस्तीफा हो गया है?
नहीं देखिए, आपको आपने जो कहा कैसे देखते हैं, एक गीत था, एक फिल्म में एक गाना था, जितनी चाबी भरी राम ने उतना चले खिलौना, है ना। मैं ये मानता हूं कि जितना नरेंद्र modi और amit shah इस मामले में Brij Bhushan को कुछ करना चाहेंगे उतना ही होना है, उससे रत्ती भर इधर नहीं होगा। और मैं तो ये भी मानता हूं कि अदालतें मिली पड़ी है। मैं आपके माध्यम से एक बात बहुत गंभीरता के साथ कहना चाहता हूं, सात बेटियों ने यौन शोषण का आरोप लगाया, तो इसका मतलब सात मुकदमे बनते हैं, लेकिन मुकदमे दो ही दर्ज हुए।
इसका मतलब है, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि इस समय अगर मुझसे कोई कहेगा ये बेटियां एफआईआर दर्ज होने के बाद भी क्यों यहां बैठने के लिए विवश है, तो मैं कहूंगा कि हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश चंद्रचूड़ बैठे हुए हैं, वो धृतराष्ट्र की भूमिका में है।
सीधा उन्होंने उन्होंने ये कहा ना कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई आपकी सुनवाई नहीं हो रही थी, हमने एफआईआर दर्ज कर ली, उसके बाद दोबारा के लिए उन्होंने कहा निचली अदालत है, हाई कोर्ट है, वहां जाएंगे ना तब आप सुप्रीम कोर्ट आएंगे।
बेटियों के मामले में बेटी, सुनो बेटी तो राजा थोड़ा सुनो पेशेंस, हमने क्या कहा, धृतराष्ट्र की तरह सुना गया, इसको समझना पड़ेगा। सात बेटियों ने लिखित शिकायत कनॉट प्लेस थाने में यौन शोषण की की। कानून ये कहता है कि वो एफआईआर में तब्दील होना चाहिए था, तो एफआईआर में तब्दील न करने वाले पुलिसकर्मियों को दंडित करना चाहिए था। मैंने तो 28 तारीख की सुनवाई से पहले कहा, चंद्रचूड़ साहब ने कुछ धारा जोड़ी है क्या उसमें? हमने कहा ये तो मुकदमा दर्ज होना ही है। अब इस पूरे मसले पर क्या हुआ कि आपने 23 तारीख को कहा कि हम सुनवाई के लिए समय देंगे और 28 मतलब 5 दिन लगे आपको तय करने के लिए कि 5 दिन बाद आप सुनेंगे। अरे कहना था कि भैया इस मामले पर एफआईआर दर्ज करो। आजकल तो सोशल मीडिया के माध्यम से, मेल के माध्यम से, फैक्स के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से आप मंगा सकते थे। फिर 28 तारीख को आपने कहा कि आप 7 तारीख को सुनेंगे। मैं इसलिए कहना चाहता हूं, एक गंभीरता यह नहीं रही, अगर उस समय एफआईआर न दर्ज करने वाले पुलिसकर्मी को चंद्रचूड़ साहब की बेंच ने, मुख्य न्यायाधीश की बेंच ने सजा सुना ली होती तो मुकदमा दर्ज होने पर जांच अधिकारी Brij Bhushan को गिरफ्तार कर चुका होता और ये बेटियां अगले खेल जीतने की तैयारी कर रही होती। और दो शिकायतकर्ता सात हैं तो पांच ही एफआईआर दर्ज को दो पांच एफआईआर गायब क्यों कर दी गई? हम ये कह रहे हैं कि देखिए उसको बचाने के तरीके, मैं आपके माध्यम से दावे के साथ मैं कह सकता हूं और मैं आपको कह चैलेंज कर रहा हूं, ये पांच और एफआईआर उनको दर्ज करनी पड़ेंगी, करनी ही पड़ेंगी किसी भी कीमत पर। कैसे संभव हो सकता है? ये थोड़ी कि सात बेटियां एक ही जगह थी, यौन शोषण हुआ, सातों के अलग अलग जगह अलग अलग घटनाक्रम है। माना उसने चाहे एक जैसा अपराध किया हो, लेकिन सातों का अलग अलग है। इसलिए इस पूरी प्रक्रिया को आपको समझना पड़ेगा। और तब हम कह रहे हैं कि साहब ये व्यवस्था, मैं आपको बताता हूं, तेईस तारीख को, तेईस तारीख को हमारे देश के खेल मंत्रालय को समझ आ गया, जैसे सुप्रीम कोर्ट गई हैं बेटियां कपिल सिब्बल जी के माध्यम से, तो उन्होंने तत्काल भारतीय ओलंपिक संघ से कहा भैया तुम आओ और एक एडहॉक कमेटी बना दो। तेईस सुनिए, और 28 को सुनवाई थी, भारतीय ओलंपिक संघ ने 27 तारीख को मीटिंग की और फिर क्या क्या एक एडहॉक कमेटी बना दी, उसका 4 तारीख को सुनवाई होनी थी, 3 तारीख को कमेटी अपने काम करने लग गई। और मैंने चैलेंज किया था कि कर्नाटक में वोटिंग से पहले Brij Bhushan शरण सिंह का बाल बांका नहीं किया जाएगा। मैं कर्नाटक के लोगों को जानता हूं, उत्तरी भारत की तरह नहीं है वो कि साहब वो टिकट के लिए बेटियों का सौदा करने की बात पे आ जाएं, वहां पर कर्नाटक में अगर यह संदेश चला था कि Brij Bhushan शरण सिंह हमारे देश की खिलाड़ी बेटियों का यौन शोषण करता है, भाजपा सांसद है और modi और amit shah उसे बचा के रख रहे थे, तो इनका जो आंकड़ा है वो इकाई पर सिमट जाता। हाँ, मैं अभी भी मानता हूं, मैं एक बात कह सकता हूं, मैं शुक्रिया अदा करता हूं। कर
ओलंपिक एसोसिएशन ने तो ले लिया ना पद।
मैं मैं समझ गया। अरे अब लिया ना, मुझे बत अच्छा ओ, मैं वही कह रहा हूं, जो भारतीय ओलंपिक संघ है वो मुझे ये बताए कि उससे तेईस तारीख की शिकायत है, किस तारीख की शिकायत, ये कौन तय कर रहा है?
जी।
इस जो नाबालिग बेटी का बयान भी दर्ज हुआ है वो दस तारीख को हुआ अदालत में। आप मुझे बताइए, चंद्रचूड़ साहब ने सात एफ आई आर को दो में, पांच में मौन, इतना समय दिया, फिर सात दिन बाद बोला, अट्ठाईस के बाद सात दिन बाद बोला ये मामला छोटी अदालत का वहां लेकर जाओ। इतनी सी बात तो अट्ठाईस को बोल सकते थे कि भैया मैंने आदेश कर दिया, आपका एफ आई आर दर्ज हो जाएगा और आप नीचे, ताकि किसी भी तरीके से दस तारीख से को आगे बढ़ाना था। मैं फिर कहना चाहता हूं, चंद्रचूड़ साहब चाहे उनकी बेंच चाहे मेरे खिलाफ अवमानना का मुकदमा दर्ज करे। मैं Bhupendra Rawat डंके की चोट पर कहूंगा कि अगर हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश को जानकारी नहीं थी कि सात शिकायतें हैं और सात शिकायतों में एफ आई आर दो ही की गई, पांच नहीं की गई है, तो ये मेरे देश के संविधान का, न्यायपालिका, बेटियों के सम्मान का, लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक बात है। और अगर जानकारी थी, मेरी तरह मैं साधारण व्यक्ति हूं, सामाजिक कार्यकर्ता, तो ऐसी स्थिति में उनको इसको गंभीरता से क्यों नहीं लिया गया? तब मैं ये कहना चाह रहा हूं, एक बात आप मान के चलिए, मेरी, मेरी वेदना क्या है आपको बताता हूं। ये जो Brij Bhushan शरण सिंह है, ये इनका पहले से लेफ्टिनेंट है। इसको मालूम है कि इस तरीके से कार सेवकों की बोगी गुजरात में आग लगा करके उन्हें जलाया गया। हिटलर के, ये हिटलर के शैतान है, हिटलर के ही चेले हैं। मैं आपको दिखा सकता हूं, हिटलर की फोटो के साथ में, उसके पुतले के साथ में amit shah नरेंद्र modi का फोटो है। और हिटलर वो शख्स था जिसने अपने ही संसद भवन में आग लगवाई और कहा ये कम्युनिस्ट के लोग और ये सोशलिस्टों ने, इन्होंने जो है संसद भवन में आग लगा दी, ये देशद्रोही है। तो लोगों ने कम्युनिस्ट और सोशलिस्टों को पकड़ के पीटना शुरू कर दिया। ठीक उसी तरीके से इन्होंने अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए गोधरा में राम सेवकों को जलाया। ये जानकारी Brij Bhushan शरण सिंह को है और नहीं है तो Brij Bhushan शरण सिंह का नार्को टेस्ट कराया जाए। इसलिए मैं कहना चाह रहा हूं, अब जो मामला है, अब मामला इससे बहुत आगे निकल गया है। बेटियां कह रही हैं हम अपना नार्को टेस्ट कराने के लिए तैयार हैं। किस बात को लेकर? जो आरोप हमने लगाए उनके जांच के लिए। तो नरेंद्र modi और amit shah को भी कहना चाहिए, वो अपने चेले, अपने लेफ्टिनेंट, अपने पालतू बड़े गुंडे को वो भी कहें कि भैया तुम उठा करके नार्को टेस्ट के लिए तैयार हो जाओ। लेकिन मैं आपके माध्यम से एक बात गंभीरता से कहना चाहता हूं, जब हमारे देश में कोई भाजपाई बलात्कार में, दंगों के मामले में, हत्या के मामले में, मॉब लिंचिंग में फंसता है तो इसके मतदाता गोलबंद हो जाते हैं। ये बेटियाँ बैठी हुई हैं तेईस तारीख से। कर्नाटक में एक प्रतिशत वोट कम नहीं हुआ भाजपा का। उत्तर प्रदेश में एक प्रतिशत वोट कम नहीं हुआ। लेकिन जो बेटियों के साथ हैं, संविधान के साथ हैं, लोकतंत्र के साथ हैं, भाईचारे के साथ हैं, दुख और अफसोस की बात है, वो गोलबंद नहीं हो पाती। मैं सब लोग खुश हैं कर्नाटक में भाजपा हारी है। मेरे जैसे व्यक्ति को दुख है क्योंकि ये चालीस में सिमटने वाले थे, इनकी सीट ज़्यादा कैसे आ गई? मतलब मैं जानता हूँ कर्नाटक के लोगों को, जहाँ जहाँ नरेंद्र modi ने सभा की, हरियाणा में भी विधानसभा में, ये बबीता फोगाट के क्षेत्र में भी गए थे, वहाँ चुनाव हारे, जिसको बोलते हैं कि उसका बहुत बड़ा जादू है। कर्नाटक में मैं देख रहा था उनासी सभाएँ की, बहत्तर सभाएँ की हैं, किसने? amit shah और नरेंद्र modi ने।
सीटें तो बढ़ गई ना सर।
अरे सुनो, बहत्तर की और सीटें आई छियासठ, और उन्होंने की है उनचास रैलियाँ दोनों प्रियंका ने, राहुल ने, उनकी सीटें देखो ना, एक सौ चौंतीस पैंतीस सीटें आई। तो आपको समझना चाहिए कर्नाटक के लोग ज़्यादा समझदार हैं और उत्तर प्रदेश का उल्टा हुआ। उत्तर प्रदेश में संदेश गया, जो हम दावे के साथ में कह रहे हैं, जब आप इनके बलात्कार का सवाल उठाओगे तो इनका मतदाता एकजुट हो जाता है, बाकी बिखर जाता है, उसकी परिणति आपके सामने है। इसलिए मैं आपके माध्यम से एक बात कहना चाहता हूँ, Brij Bhushan शरण सिंह का जो पद है वो ऐसे ही नहीं लिया इन्होंने। एक
तीन नाम लिए थे Brij Bhushan ने कि modi बोले, amit shah बोले या फिर जेपी नड्डा बोल दें। इन तीनों के बिना बोले हुए भी उन्होंने इस्तीफा खुद से नहीं दिया, हटाए गए हैं।
नहीं नहीं उन्होंने उन्होंने नहीं नहीं नो हटाए गए। देखिए, Brij Bhushan शरण सिंह ने ये कहा था, मैं ऐसे नहीं हटूँगा, मैं निर्दोष बन के हटूँगा। हाँ, पर मैं एक बात जानना चाहता हूँ, सड़सठ हजार मुकदमे हैं पास्को के तहत विचाराधीन, वो सब आरोपी जेल गए और ये व्यक्ति जेल गिरफ़्तार नहीं हो रहा है। कौन ताकत है इसके पीछे? इसके पीछे amit shah, नरेंद्र modi है और इसमें मुख्य न्यायाधीश की धृतराष्ट्र की भूमिका है। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ, जो जज सुन रहे हैं उनसे मैं अपील करता हूँ, जो मामले को सुनवाई कर रहे हैं, मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, ये बेटियाँ जो अभी दावा कर रहे हैं कि हम लोग नार्को टेस्ट कराने के तैयार हैं, मैं बल्कि बोलने वाला हूँ कि ये सब बारी बारी से एफिडेविट बनाएँगे, मुख्य न्यायाधीश के लिए भी, प्रधानमंत्री के लिए भी, गृह मंत्री न्यायालय को भी भेजना चाहिए, ताकि पता लगे देश और दुनिया में, दुनिया में पता लगे। देखिए, भारत के सांसद को, दिल्ली के सांसद को गाजियाबाद जाके बताना पड़ेगा मैं कौन और किस पार्टी का हूँ। ये वो ओलंपिक पदक विजेता बेटियाँ, संसार जानता है इनको। आप सुनिए, बजरंग पुनिया कहीं जाएगा, विनेश फोगाट कहीं बात करेगी, साक्षी मलिक, संसार जानता है उनको। भारत के जो नालायक और गधे बेटियों के यौन शोषण के मामले में चुपचाप बैठे हैं भाजपा की गोद में, जो सवाल नहीं निकाल पा रहे हैं, उन्हें अगर अपने क्षेत्र से दूसरी जगह जाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा मैं कौन हूँ।
सुप्रीम कोर्ट ने एफआईआर दर्ज कर दी। अब आप सुप्रीम एफआईआर सुप्रीम कोर्ट के कहने पे दर्ज हुई, अब आप सुप्रीम कोर्ट के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं।
अरे कहाँ हुई भाई एफआईआर में? नहीं, एफ नहीं सुनो, सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने पाँच एफआईआर दर्ज कम करने पर सवाल नहीं उठाया। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के अध्यक्षता वाली बेंच ने कानून यह कहता, अच्छा आपके माध्यम से अगर यौन शोषण की शिकायत को एफआईआर में तब्दील करना अपराध है, तो फिर अब तक जो यौन शोषण की शिकायतें एफआईआर में तब्दील की गई हैं, मैं चाहता हूं चंद्रचूड़ साहब आप सुनवाई करें और सबके मामले इकट्ठे करें और जिन पुलिसकर्मियों ने ऐसा अपराध किया उन्हें जेल में डालो।
इसका भविष्य क्या देखते हैं फिर आप?
एक मिनट, कौन सा भविष्य?
पहलवानों का भविष्य क्या देखते हैं?
पहलवानों का भविष्य तो एक इन्होंने खराब कर दिया। एक आपको पता नहीं है, एक दिन की एक्सरसाइज न करने पर इनका एक महीने की एक्सरसाइज खराब हो रही है। ये भी एक षड्यंत्र है जानबूझ के, ताकि ये फिजिकल एक्सरसाइज नहीं कर पाएंगे, इस मामले को लट, लंबा लटकाया जाएगा और फिर कहा जाएगा देखो हमने तो पहले कहा था। मैं ये थोड़ी, ये, ये विधानसभा लोकसभा की टिकट नहीं है, ये पैसा लेकर मिलने वाला मामला नहीं है। जैसे अरे Brij Bhushan शरण सिंह ने तो अभी अपने साथ पता है करणी सेना के कुछ गुंडे खड़े कर दिए। हमने कहा यार जब उस दिन बता कुलदीप सेंगर, उसने अपने चचेरी बहन, वो वही rajput घराने की सत्रह साल की, सुनो नहीं नहीं सुनो, अरे वो नहीं कह रहा हूं भैया, जब वो कुलदीप सेंगर ने सत्रह साल की rajput की बेटी के साथ बलात्कार किया तब करणी सेना खड़ी नहीं हुई।
rajput वर्सेस jaat कह रहे हैं ना,
उस सत्रह साल की नाबालिग बलात्कार पीड़िता के बाप को झूठा गिरफ्तार करके जेल में डलवा दिया, उसकी हत्या करवा दी, तब करणी सेना खड़ी नहीं हुई। जब उसके चाचा को झूठे मामले में फंसा दिया तब करणी सेना खड़ी नहीं हुई। जब उसकी चाची के मौसी और उसके और उसके वकील पे गाड़ी चढ़ा दी जिसमें दो मौत हो गई, वो लड़की जिंदगी और मौत के बीच में जूझ रही है, तब करणी सेना खड़ी नहीं हुई। हर बलात्कार यौन शोषण का आरोप लगने के बाद इस नालायक के साथ खड़ी हो गई। कैसी करणी सेना यार, मुझे दुख
तो ये जो सेनाएं बनाई हैं हिंदू धार्मिक लोगों ने, हिंदू के अंदर आस्था रखने वाले लोगों ने, किन कि, कि, किन्होंने बनाई है फिर?
नहीं। हिंदू ने नहीं बनाई, हिंदुओं ने नहीं बनाई, ये हिंदुत्व वालों, हिंदुत्व तो हिंदू अलग है, सुनिए, हिंदू अलग है और हिंदुत्व अलग है।
हिंदुत्व को बचाने के लिए बात करते हैं।
हिंदुत्व क्या हमें मतलब नहीं है, हम लोग हिंदू हैं, हमने कोई सेना ऐसी नहीं बनाई। हमारी तो आर्मी सेना होती जो ये त्वा वाले, त्वा हिंदुत्व वाले जो हिंदू धर्म से बाहर हो गए, जो हिंदुत्व वाले हैं, ये त्वा वाले, त्वा वाले, समझ गए।
तो ये ये जो सेनाएं हैं ये कौन है इसके पीछे? मैं बताता हूँ modi. तो ये जो है तमाम आपने चीजें सुनी। मेरे साथ मौजूद थे Bhupendra Rawat जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट हैं। उन्होंने तमाम चीज़ें बताई हैं कि इस धरने का भविष्य क्या रहेगा और जो पूरी क्रोनोलॉजी समझाने की कोशिश वो कर रहे हैं कि किस तरह जो कोर्ट है उसकी जो चीज़ें बताई और जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनके ऊपर भी सवाल और प्रश्न खड़े कर रहे हैं। इस पूरी चर्चा पे आप क्या सोचते हैं, क्या आपकी राय है? कमेंट द्वारा अपने विचार हमसे आप साझा करें। अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।